स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। जैसा कि हम लास्ट क्लास में silkworm के बारे में पढ़ रहे थे, तो पिछली कक्षा में हमने silkworm की लाइफ साइकिल के बारे में पढ़ा था। इस क्लास में हम इस वीडियो के माध्यम से सिल्क क्या होता है और सिल्क में कौन-कौन से रोग होते हैं और जो आपका सिल्क होता है उस सिल्क का क्या आर्थिक महत्व है, इन अध्ययन बिंदुओं के बारे में हम इस क्लास में इस वीडियो के माध्यम से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सिल्क क्या होता है, या किसका बना होता है और किस प्रकार इसका निर्माण होता है। तो सिल्क, सिल्क क्या होता है? तो रेशम, रेशम कीट की जो रेशम ग्रंथियाँ होती हैं, जो एक प्रकार की लार ग्रंथियाँ होती हैं, उनका रूपांतरित भाग है। उन ग्रंथियों के द्वारा एक चिपचिपा स्रावित पदार्थ होता है, लेईनुमा पदार्थ होता है, जो कि आपका रेशम का धागे का निर्माण करता है। जब यह लेईनुमा जो पदार्थ होता है ये वायु के जब संपर्क में आता है तो यह कड़ा होकर के लंबा लोचदार यानी इलास्टिक एक तरीके से इलास्टिक या लोचदार बनकर के एक मजबूत रेशम के धागे का निर्माण करता है, जिसको हम रेशम कहते हैं। रेशम मुख्यतः रासायनिक प्रकृति से अगर हम देखें तो ये प्रोटीन का बना होता है और रेशम के धागे में मुख्यतः दो प्रकार की प्रोटीन पाई जाती है, जिसमें हम एक को तो कहते हैं फाइब्रोइन और दूसरी जो प्रोटीन होती है उसको हम कहते हैं सेरिसिन। तो आपकी जो फाइब्रोइन प्रोटीन होती है वो रेशम को इलास्टिसिटी प्रदान करती है, प्रत्यास्थता प्रदान करती है और यह 75% रेशम के धागे का निर्माण करती है। जबकि सेरिसिन जो प्रोटीन होती है वो एक प्रकार की गम प्रोटीन है, ये चिपचिपे प्रकार की होती है, चिपकाने में मदद करती है, चिपकने में मदद करती है और आपके जो रेशम होता है उसका लगभग 25% भाग का निर्माण आपकी सेरिसिन नामक जो प्रोटीन होती है वो करती है। इसके अलावा भी रेशम में कुछ मात्रा में मोम और कैरोटीनॉइड नामक वर्णक भी पाए जाते हैं। ये जो कैरोटीनॉइड नामक वर्णक होते हैं ये रेशम को रंग प्रदान करने का काम करते हैं, जिसके कारण रेशम का धागा सफ़ेद, पीला या हल्के पीले या गुलाबी रंग का हो सकता है। रेशम के धागे का जो व्यास यानी मोटाई जो रहती है वो 45 माइक्रोमीटर से 82 माइक्रोमीटर तक हो सकती है, जबकि इसकी जो लंबाई होती है वो 1000 से 1200 मीटर तक लंबाई इसकी हो सकती है। इसके अलावा भी इसका एक अन्य गुण होता है जिसको हम प्रत्यास्थता कहते हैं। रेशम के धागे में लगभग 20% प्रत्यास्थता पाई जाती है। तो ये हो गया आपका रेशम क्या होता है, किसका मिलकर बना होता है। आगे अब देखते हैं हम रेशम कीट के रोग। तो रेशम कीट को अनेक प्रकार के जीवाणु, विषाणु संक्रमित करते हैं, जिसके कारण रेशम उद्योग को भारी मात्रा में हानि होती है। अधिकतर जो रोग होते हैं वो उष्णकटिबंधीय जो भाग होते हैं उनमें अधिकतर पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनका जो रोग कारक होते हैं उनको वहाँ सर्वाइव करने के लिए या इनको संक्रमित करने के लिए अनुकूलतम परिस्थितियाँ प्राप्त होती है, जिसके कारण उष्णकटिबंधीय भागों में ये रोग इस रेशम कीट को अधिक प्रभावित करते हैं या संक्रमित करते हैं, उनको रोगग्रस्त कर सकते हैं। तो रेशम कीट के कुछ महत्वपूर्ण रोग हैं, जैसे कि मैगट रोग है, पेब्राइन है, ये जीवाणु जनित रोग हैं। इसके अलावा जैसे पॉलीहाइडेरोसिस और फ्लैचरी, ये आपकी विषाणु जनित रोग होते हैं, जिनके कारण आपके रेशम के कीट या उनकी जो विभिन्न लार्वा अवस्थाएँ या कैटरपिलर की जो अवस्थाएँ होती हैं वो संक्रमित हो जाती हैं और रोगग्रस्त हो जाती हैं, जिनके कारण कोकून या अगली जो अवस्था होती है वो हमें प्राप्त नहीं होती है और जब अगली अवस्था प्राप्त नहीं होगी तो हमें रेशम प्राप्त नहीं होगा, तो इसलिए हमें भारी मात्रा में हानि उठानी पड़ सकती है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम कृमि रोग या मैगट डिजीज़। जैसा कि मैगट जो नाम है, नाम से ही आप देख लीजिए, तो मैगट जो होता है मक्खियों की जो लार्वा अवस्था होती है उस लार्वा अवस्था को ही हम मैगट कहते हैं। जितनी भी मक्खियाँ होती हैं उनकी जो लार्वा अवस्था होती है वो लार्वा अवस्था मैगट होती है। तो वो मैगट जो है वो मैगट आपकी रेशम कीट की विभिन्न जो प्रावस्थाएँ होती हैं, जैसे हो सकता है उसका इंस्टार या उसका जो कैटरपिलर है उसको संक्रमित कर सकते हैं। तो इस रोग के बारे में देखते हैं सबसे पहले। ये जो रोग होता है मक्खी के द्वारा होता है और मक्खी का नाम क्या है? ट्राइकोलाइगा सोरबिलेंस। ये एक मक्खी है जिसके द्वारा मैगट रोग होता है। रेशम कीट का मैगट रोग ट्राइकोलाइगा सोरबिलेंस नामक की जो मक्खी होती है उसके कारण होता है। इस रोग के कारण क्या होता है कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होते हैं, कौन-कौन से, जैसे भारत है, जापान है, कोरिया है, चीन है, ऐसे जो देश हैं उनमें इसके कारण बहुत अधिक मात्रा में हानि पहुंचाई जाती है। इस रोग के कारण, मैगट रोग के कारण इन देशों में अधिकतर हानि पहुंचाई जाती है। इस रोग की अगर हम बात करें और इसको लक्षण के आधार पर अगर हमें पहचाना है तो कैसे पहचानेंगे कि जो कैटरपिलर होता है उस कैटरपिलर के ऊपर सफ़ेद दूधिया रंग के बेलनाकार अंडे दिए जाएंगे और इनकी जो संख्या होगी वो संख्या लगभग पचास तक हो सकती है। तो इन सफ़ेद दूधिया रंग के जो अंडे होते हैं अगर वहाँ पर उपस्थित हैं तो हम उससे ये पता लगा सकते हैं कि इस रेशम कीट की जो अवस्था है इल्ली, उस इल्ली में मैगट रोग हो सकता है।
ये लक्षण हो गया। अब देखते हैं कि जैसे आपका मैगट जो है, ठीक है, ये रेशम कीट की जो कैटरपिलर होती है या इसकी जो इंस्टार अवस्था होती है उसको बहुत ज़्यादा ये संक्रमित करते हैं। लेकिन वो कौन सी अवस्था होगी, चौथी और पांचवी जो इंस्टार अवस्था होगी उसको ये सर्वाधिक प्रभावित करते हैं या सर्वाधिक संक्रमित इन अवस्थाओं को करते हैं। कौन से नंबर का इंस्टार हो गया, एक तो फोर्थ नंबर का हो गया और फिफ्थ नंबर का। ये फोर्थ और फिफ्थ नंबर का जो इंस्टार बनता है उस इंस्टार को मैगट रोग सर्वाधिक प्रभावित करता है, यानी इनके लिए इसको इन्फेक्ट करने के लिए सर्वाधिक अनुकूलतम परिस्थितियाँ फोर्थ और फिफ्थ जो इंस्टार होता है उनको मिलती है, जिसके कारण ये मैगट रोग हो सकता है। कोकून बनने से पहले भी जो कैटरपिलर है वो मर जाता है, और जब ये कैटरपिलर मर जाएगा तो ना तो हमें कोकून प्राप्त होगा और ना ही हमें कोई प्यूपा अवस्था प्राप्त होगी। जब कोकून और जब प्यूपा अवस्था प्राप्त नहीं होगी तो सीधी सी बात है हमें रेशम का धागा प्राप्त नहीं होगा। ये तो इसलिए यह रोग हमारे लिए हानिकारक है, रेशम के कीट के लिए यह रोग हानिकारक होता है। इस रोग में क्या होता है कि जो मैगट होती है वो मैगट त्वचा में एक छिद्र बनाती है और छिद्र बना करके शरीर के अंदर प्रवेश कर जाती है, और जहाँ से ये मैगट प्रवेश करते हैं अंदर, उस स्थान पर एक तिल जैसा निशान बन जाता है, ब्लैक कलर का तिल जैसा एक निशान बन जाता है। उस स्थान से ये अंदर प्रवेश कर जाते हैं, जिसके कारण इनके शरीर में सूजन आ जाती है, शरीर फूल जाता है। और इसके जो विभिन्न प्रकार के देह खंड होते हैं उन देह खंडों में आपके ये जो मैगट है या लार्वा है इसकी मक्खी की, वो अंदर जाती है और वहाँ वृद्धि करती है, जिसके कारण इनका शरीर सूज जाता है और धीरे-धीरे ये जो कैटरपिलर होते हैं उनकी भूख मर जाती है और भूख मरने के कारण ये धीरे-धीरे मर जाते हैं। ये हो गया आपका मैगट रोग। अब आता है पेबराइन रोग। यह रोग भी एक बहुत ही हानिकारक रोग है और ये जो रोग होता है यह रोग एक प्रकार का जीवाणु जनित रोग है। और कौन सा जीवाणु है जिसको इस रोग को उत्पन्न करता है, उसका नाम है नोसेमा बॉम्बिसिस नागेली। ठीक है, तो यह भी एक प्रकार का जीवाणु जनित रोग है और उस जीवाणु को हम क्या कहते हैं, नोसेमा बॉम्बिसिस नागेली कहते हैं, जिसके कारण आपका ये पेब्राइन रोग होता है। इस रोग का जो संक्रमण है वो मुख्यतः माउथ पार्ट जो रहता है मुँह के द्वारा होता है, क्योंकि जो संक्रमित के कैटरपिलर होते हैं वो बहुत ही सारे आपके स्पोर यानी बीजाणु बनाते हैं। ये जो आपका जीवाणु है बैक्टीरिया, ये रिप्रोडक्शन स्पोर के द्वारा करता है। तो ये बहुत सारे स्पोर बनाता है और ये स्पोर होते हैं वो मुख के द्वारा जो कैटरपिलर होता है उसके शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। यानी संक्रमण कौन करता है आपका? स्पोर। ये स्पोर मल के साथ बाहर आते हैं और कैटरपिलर को, यानी दूसरे जो कैटरपिलर होते हैं उनको ये संक्रमित कर देते हैं। और ये जो स्पोर होते हैं ये आहार नाल में पहुंच जाते हैं और वहाँ पहुंच करके ये काफ़ी मात्रा में वृद्धि करते हैं, इनमें ग्रोथ होती है और वहाँ ये वृद्धि करके जो आहार नाल के जो वसीय ऊतक होते हैं, फैटी जो टिश्यूज़ होते हैं जिनको हम एडिपोज टिश्यू कहते हैं, उन एडिपोज टिश्यूज़ पर जाकर ये आक्रमण करते हैं। ठीक है, फिर धीरे धीरे ये क्या करते हैं कि जो इंटेस्टाइनल जो टिश्यूज़ होते हैं या उनकी जो लेयर होती है, उस लेयर में हाइपोडर्मल जो लेयर होती है उसकी जो कोशिकाएं होती हैं उन कोशिकाओं को भी ये अधिक मात्रा में संक्रमित करते हैं। और इन हाइपोडर्मल कोशिकाओं को जब संक्रमित करते हैं तो यह बहुत ही अधिक मात्रा में मेलानिन नामक पिगमेंट स्रावित होता है। उस मेलानिन पिगमेंट के कारण इनके जो देह का रंग होता है वो धीरे धीरे ब्लैक यानी कि काला पड़ने लगता है। जब इंस्टार का आगे का विकास यानी जब इनका इन्फेक्शन होता है या इन्फेक्ट करते हैं तो जो इंस्टार होते हैं उनके आगे का जो विकास होता है वो धीमा पड़ जाता है, वृद्धि रुक जाती है। और जो कैटरपिलर होते हैं उनका जो आकार होता है वो छोटा रह जाता है, यानी कि वृद्धि नहीं होती है, और जब वृद्धि नहीं होगी तो उनको जो आकार है वो छोटा रह जाता है। और इनमें जो निर्मोचन की जो क्रियाएँ हैं वो निर्मोचन की क्रियाएँ धीरे धीरे होती है और धीरे होने के कारण इनमें निर्मोचन भी नहीं होता है, और जब इनमें निर्मोचन नहीं होगा तो आगे का विकास अवस्था प्राप्त नहीं होगी और धीरे धीरे पर्याप्त मात्रा में निर्मोचन नहीं होने के कारण कैटरपिलर या इल्ली मर जाती है। ठीक है, तो ये आपका हो गया पेब्राइन रोग। अब आता है रेशम कीट में बहुफलकता, जिसको हम पॉलीहाइडेरोसिस कहते हैं। यह जो रोग होता है विषाणु के द्वारा होता है, विषाणु जनित रोग है। मुख्यतः यह तीन प्रकार का होता है। कौन कौन सा? तो सबसे पहला आता है आपका न्यूक्लियर सॉरी न्यूक्लियर पॉलीहाइडेरोसिस, दूसरा आता है आपका इंटेस्टाइनल साइटोप्लाज्मिक पॉलीहाइडेरोसिस, और थर्ड नंबर का आता है इंटेस्टाइनल न्यूक्लियर पॉलीहाइडेरोसिस। ये तीन प्रकार के पॉलीहाइडेरोसिस रोग होते हैं जो कि विषाणुओं के द्वारा होते हैं, लेकिन इनकी जो इन्फेक्ट साइट होती है वो अलग अलग होती है। यानी कि न्यूक्लियर पॉलीहाइड्रोसिस का मतलब ये हुआ कि जो ब्लड के अंदर आरबीसी या डब्ल्यूबीसी के अंदर जो केंद्रक पाया जाता है उसमें ये बहुफलकता उत्पन्न करता है, जिसके कारण ये आपका केंद्रकीय बहुफलकता कहलाता है। दूसरे नंबर का जैसे कि इंटेस्टाइनल साइटोप्लाज्म, यानी कि ये इंटेस्टाइन की जो साइटोप्लाज्म होती है उनमें बहुफलकता उत्पन्न करता है, इसलिए इसको हम आंत्र कोशिका द्रव्यीय बहुफलकता कहेंगे। इसी प्रकार आंत्र केंद्रकीय, यानी कि ये इंटेस्टाइनल की जो सेल होती हैं, उन सेल्स में जो न्यूक्लियर पाए जाते हैं और साइटोप्लाज्म पाया जाता है, उनको कंबाइंड रूप से इन्फेक्ट करता है, इसलिए इसको हम आंत्र केंद्रकीय बहुफलकता कहते हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम केंद्रकीय बहुफलकता। इसको हम ग्रासेरी या पीलिया भी कहते हैं, ठीक है। इसे हम ग्रेसरी या पीलिया रोग भी कहते हैं। और यह जो रोग होता है मुख्यतः जो वसा ऊतक होते हैं, एडिपोज ऊतक होते हैं, उनको या त्वचा की जो ऊतक होते हैं, त्वचा के इंटेस्टाइन के, सॉरी आपकी जो स्किन होती है, ये इन स्किन के जो ऊतक होते हैं उनको भी ये संक्रमित करते हैं, पेशियों को भी ये संक्रमित करते हैं, श्वास नली की जो झिल्लियाँ होती है, एपिथेलियम होती है, उसको भी यह रोग प्रभावित करता है। इसकी जो आधार कला बेस बेसमेंट मेम्ब्रेन जो रहती है उसको भी ये प्रभावित करते हैं। इसके अलावा जो आपका इंटेस्टाइनल जो एपिथेलियल सेल्स होती हैं उनको भी ये काफ़ी अधिक मात्रा में प्रभावित करते हैं, संक्रमित करते हैं। अब इस रोग को हम, मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि केंद्रकीय पॉलीहाइड्रोसिस क्यों कहते हैं, क्योंकि यह रोग आरबीसी या डब्ल्यूबीसी के जो केंद्रक होते हैं उन केंद्रक में बहुफलकता बनाते हैं। उन बहुफलकता के कारण ही इसको हम केंद्रकीय बहुफलकता कहते हैं। और ये इसके द्वारा जो बहुफलक बनते हैं वो शरीर के द्रव्य में पहुंचकर वहाँ पर सफ़ेद रंग का वाइट पस, सफ़ेद रंग का पस बनाते हैं। अब बात आती है इसके लक्षण कैसे होते हैं, इसको हम कैसे पहचान सकते हैं। तो लक्षण में हम देखेंगे कि इस विषाणु से जो संक्रमित कैटरपिलर होते हैं वो अधिकतर भूखे के कारण मर जाते हैं, भूखे प्यासे रहते हैं। और दूसरी बात ये भी होती है कि शरीर में सूजन आ जाती है, त्वचा ढीली पड़ जाती है, शरीर में सफ़ेद पस बढ़ जाती है और अंत में अनेक घावों के कारण आपका जो कैटरपिलर होता है वो मर जाता है। अब आता है आपका आंतरीय कोशिका द्रव्य बहुफलकता। तो यह विषाणु के द्वारा जो मिडगट होती है, मध्य आंत्र होती है, उसकी कोशिका के जो कोशिका द्रव्य है उसमें ये बहुफलक उत्पन्न करते हैं, इसलिए इसको हम आंत्र कोशिकीय बहुफलकता कहते हैं। इस रोग में हम लक्षणों की अगर हम बात करें तो क्या होता है कि जो आंत्र होती है वो फट जाती है, मल सफ़ेद रंग का हो जाता है और कैटरपिलर का जो सीफेलोथोरेक्स यानी सिर वाला जो भाग है, सिर और उदर वाला जो भाग है सीफेलोथोरेक्स भाग, वो धीरे धीरे पारभासी यानी ट्रांसलूसेंट हो जाता है और सिकुड़कर छोटा हो जाता है। तो ऐसे रोग की ये पहचान है। तीसरा नंबर का आता है आपका आंत्र केंद्रकीय बहुफलकता। यह भी वही विषाणु द्वारा जनित रोग है और इस रोग में क्या होता है कि जो विषाणु होता है उसके द्वारा जो मिड गट होती है, जिसको हम मध्य आंत्र कहते हैं, उसकी स्तंभाकार उपकला कोशिकाएं जो रहती हैं उनके केंद्रक और उस केंद्रक का जो केंद्रक और कोशिका द्रव्य होता है उनको दोनों को संयुक्त रूप से ये प्रभावित करता है, वहाँ पॉलीहाइड्रोसिस बनाता है। लक्षण की अगर हम बात करें तो यह सीफेलोथोरेक्स भाग जो कि उसको प्रभावित करता है वहाँ ट्रांसलूसेंट हो जाता है, पारभासी हो जाता है, धीरे धीरे वो भाग सिकुड़ने लगता है। इसके अलावा कैटरपिलर में दस्त लग जाते हैं और जो इसके अंदर जो पॉलीहेड्रा बनते हैं वो आकार में उन अन्य जो आपको मैंने बताया उन दोनों की तुलना में थोड़े से बड़े होते हैं। इनके आधार पर हम इस रोग की पहचान कर सकते हैं।